जय हिंद, मेरा नाम है रवि, आपका स्वागत करता हूं Arthvardhan चैनल में। आदित्य बिरला Mutual fund अपना एक नया कैटेगरी का फंड लॉन्च करने वाला है जिसका नाम है आदित्य बिरला quant fund. क्या आपको पता है इसके अंदर फंड मैनेजर का कोई भी रोल नहीं रहेगा, लेकिन इसकी जगह पर फंड मैनेजर की जगह पर काम करने वाले हैं मशीन्स। जी हाँ, मशीन्स डिसाइड करेंगे कि यहाँ पर इस फंड के अंदर कौन से कौन से स्टॉक्स रहने वाले हैं, कौन से कौन से स्टॉक्स को अवॉइड करना है, कौन से कौन से स्टॉक्स को यहाँ पर होल्ड में रखना है। तो ये जितना भी सारा डिसीजन रहने वाला है वो यहाँ पर मशीन्स तय करेंगे। अब ये जो क्वांट कैटेगरी के फंड है ये नया नहीं है, ये पुराना है वैसे तो, लेकिन इंडिया के अंदर ये नया है। ऑलरेडी एक फंड एग्जिस्ट करता है जिसका नाम है कोटक quant fund. उसका जो रिटर्न है वो रीजनेबल है, ज़्यादा अच्छा भी नहीं कह सकते, ज़्यादा बुरा भी नहीं कह सकते, लेकिन ये एक बहुत ही यूनिक कैटेगरी का फंड है जिसके अंदर आपको कंसिडर करना चाहिए, इसके ऊपर वॉच रखना चाहिए। अब यहाँ पर क्या होता है कि क्वांट जैसे फंड के अंदर जो भी डिसीजन लेना होता है वो मशीन लेता है। कौन से स्टॉक को लेना है, कौन से स्टॉक को सेल कर देना है, कौन से स्टॉक को आपको यहाँ पर अपने वॉच लिस्ट के अंदर रखना है, तो ये जितने भी डिसीजन होते हैं वो मोस्टली यहाँ पर जो क्वांट मशीन होते हैं वही लेने वाले हैं। ये बहुत ही सुपर कंप्यूटर टाइप के जो मशीन्स होते हैं वो ये सब डिसीजन लेते हैं। इसमें क्या होता है कि जो भी फंड मैनेजर रहेगा उसके जो आइडियाज़ रहेंगे वो आइडियाज़ को ऐसे मशीन्स के अंदर फीड करना रहता है, जिसको हम रेसिपी भी कहते हैं। ये रेसिपी को एग्जीक्यूट किया जाता है और एग्जीक्यूट करने के बाद उसमें से जो स्टॉक्स निकल कर आते हैं उनके ऊपर यहाँ पर पूरा का पूरा विश्वास रखकर इन्वेस्टमेंट किया जाता है। अभी देखो इसके अंदर अगर ह्यूमन इंटरवेंशन रहेगा तो ये क्वांट कैटेगरी का फंड नहीं रहेगा, तो ये भी आपको समझना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर एक ही डिसीजन होगा कि यहाँ पर कौन से आइडियाज से हमको स्टॉक्स जनरेट करना है, तो वही आइडिया सिर्फ फंड मैनेजर डिसाइड करेगा। उसके बाद जो स्टॉक्स निकल कर आएंगे उनके ऊपर विश्वास रखकर यहाँ पर फंड मैनेजर अपने फंड के अंदर शामिल करने वाला है। अब यहाँ पर जो आइडिया रहता है, समझ लो कि उसके अंदर समझ लो कि 200 जितने स्टॉक्स आ रहे हैं, तो 200 स्टॉक्स में से जो आइडिया के बाद रेसिपी को यहाँ पर रन करने के बाद आखिर के अंदर समझ लो कि 50 स्टॉक्स आ रहे हैं, तो 50 स्टॉक्स के अंदर ही इन्वेस्टमेंट किया जाएगा। अब इसके अंदर 50 स्टॉक्स के अंदर आने के बाद फंड मैनेजर ये नहीं इसमें से डिसाइड कर सकता कि इसको हमको रखना है प्लस एक दो स्टॉक हमको और ऐड कर देने हैं, तो इस टाइप का डिसीजन इसके अंदर नहीं होने वाला है। तो ये जो स्टॉक्स निकल कर आएंगे उसी के द्वारा यहाँ पर फंड बनने वाला है। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर ह्यूमन इंटरवेंशन नहीं रहने वाला है, पूरा का पूरा जो भी यहाँ पर डिसीजन रहने वाला है वो मशीन्स का रहेगा। मशीन की एक खासियत होती है कि वो बहुत ही रूथलेसली डिसीजन लेता है। साथ में यहाँ पर एक और बात मैं आपको बताता हूँ कि मशीन कभी भी गलती नहीं करता है। वो कैसे? जो भी आपने मशीन को आदेश दे दिया, मतलब रेसिपी के अंदर सेट कर दिया, वो मशीन उसी हिसाब से काम करता रहेगा।
जब तक आप उसको इंटरवीन ना करो। तो जैसे कि आपने बहुत सारे मशीन्स को भी देखे होंगे, अगर आप कार के अंदर ड्राइव कर रहे हो तो आप एक्सीलेटर दबाते हो तो वहाँ पर वो कार अपनी स्पीड पकड़ना शुरू कर देता है। तो वो मशीन आपको नहीं बोलता है कि भैया अभी यहाँ पर आपको एक्सीलेटर नहीं करना है, आपको यहाँ पर अपनी स्पीड कर, कम करनी चाहिए। ये कोई भी डिसीजन यहाँ पर कार नहीं लेता है। अगर ब्रेक मारनी हो, अगर एक बार ब्रेक मार दिया तो कार वहाँ पर रुक जाती है। कार यहाँ पर डिसाइड नहीं करता है कि भैया हमको ये स्टॉप में नहीं रुकना है, हमको आगे वाले स्टॉप में रुकना है, ये सब डिसीजन यहाँ पर कार नहीं लेता है। तो ये जो भी है, जो जो यहाँ पर ह्यूमन है वो डिसाइड करता है कि कहाँ पर रुकना है, कहाँ पर नहीं रुकना है। बाकी जितना भी काम है एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर ले जाने का काम यहाँ पर मशीन्स करते हैं, मतलब कार करती है। तो आगे आने वाले समय के अंदर ये वाला जो फंड है बहुत ही इंटरेस्टिंग रहेगा देखने के लिए। अगर आपको इस टाइप के नए टाइप के फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट करने का विचार है तो आप डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ लिंक उसको यूज़ कर सकते हैं। ये जेन्युइन लिंक रहेगा, आदित्य बिरला Mutual fund का ही लिंक रहेगा, वहाँ से आप अपना इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट कर सकते हैं और बहुत ही ईजीली स्टार्ट कर सकते हैं। क्वांट टाइप के फंड के ऊपर हमारे ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.